Assalamu alaikum. Good morning to class. How are you? I hope you will be fine. Here is the 16 lecture of English. Please open your English book page number 31. जी तो स्टूडेंट्स कल हमने Androcles and the lion lesson number three की रीडिंग एंड ट्रांसलेशन की थी। आज हम उसका नेक्स्ट पैराग्राफ करेंगे। चलें जी स्टार्ट करते हैं। The lion held up its paw शेर ने अपना पंजा ऊपर उठाया एंड रोर्ड लाउडली और ऊँची आवाज़ में गरजा। Androcles looked at the lion's paw Androcles ने शेर के पंजे की तरफ देखा। A thorn was stuck in it एक कांटा उसमें चुभा हुआ था। Androcles gently pulled out the thorn Androcles ने आराम से कांटा बाहर खींचा। The lion licked his face शेर ने उसका मुंह चाटा। आफ्टर सम डेज कुछ दिनों बाद some men came in the desert कुछ आदमी सहरा में आए एंड कॉट एंड्रोक्लीज और एंड्रोक्लीज को पकड़ लिया। They took him back वो उसे वापस ले गए टू द टाउन कस्बे में। They put him in a cage उन्होंने उसे पिंजरे में डाल दिया। There was a lion in the cage पिंजरे में एक शेर था। It roared loudly वो ऊंची आवाज़ में गरजा। Androcles was afraid Androcles खौफजदा था। जी तो स्टूडेंट्स आज हमारी रीडिंग एंड ट्रांसलेशन इतनी है। आप लोगों ने इसको अच्छी तरह से लर्न करना है। वर्ड मीनिंग आपने बुक के ऊपर राइट कर लेने हैं। ओके जी स्टूडेंट्स अल्लाह हाफिज़।